ये इलिटरेसी रेट है जो बता रहा है कि इतने लोगों को थोड़ी सी भी जापानीज समझ नहीं आती। So hey what's up everybody guys, आज मैं एक्सप्लेन करूंगा Gakkou No Kaidan SP special के एपिसोड्स। अगर आपको Gakkou No Kaidan SP के बारे में ज़रा सा भी पता नहीं है तो इस आई बटन पर क्लिक कीजिए। Gakkou No Kaidan SP को कुछ लोग Ghost At School का सीज़न टू भी कहते हैं, लेकिन ये ऑफिशियली सीज़न टू नहीं है, लेकिन इसे कुछ लोग कहते हैं क्योंकि इसे एक ही स्टूडियो ने बनाया है जिसने Ghost At School बनाया है, और कैरेक्टर्स भी सेम है और भूत भी सेम है। तो इसके सारे एपिसोड्स जापानीज में है, तो बहुत सारे लोगों को समझ नहीं आया होगा। हाँ, बहुत सारे लोगों को। तो ये लीजिए एक्सप्लेनेशन। तो Gakkou No Kaidan SP के सिर्फ छः ही एपिसोड है कुल मिलाकर, और एक एपिसोड में दो कहानियां हैं। तो मैं इस एक वीडियो में दो एपिसोड एक्सप्लेन करूंगा। तो पहले एपिसोड की स्टोरी में हमें यह दिखाया जाता है कि एक साधारण सा स्कूल का लेक्चर चालू होता है और तभी रिसेस हो जाती है। तभी उसी ब्रेक में एक लड़की टॉयलेट जाती है और फोर्थ दरवाजे पर नॉक करती है, लेकिन वो दरवाज़ा अंदर से लॉक होता है और उसे कोई आवाज़ नहीं आती। तो वो अपने दोस्तों पर आकर ये सब कुछ कहती है। तो उसकी दोस्त कहती है कि वहाँ पर ज़रूर कोई भूत होगा, शायद हानाको। और उसकी दोस्त एक कहानी बताती है जो उसके दोस्तों के साथ हुई थी कि एक लड़की ने ऐसे ही किया था और उसके सामने हानाको आई थी और वो अभी तक बीमार है। आजकल तो सभी टॉयलेट में जाने से डर रहे हैं। कुछ बच्चों ने ये ट्राई किया था और उन्हें सच में हानाको की आवाज़ सुनाई दी थी। मतलब ये तो पक्का है कि टॉयलेट में हानाको का भूत है, इसलिए तुम सब लोग संभल कर रहना। तभी उसकी दूसरी दोस्त को टॉयलेट जाना होता है, तो वो डरे डरे टॉयलेट चली जाती है और वो चौथे दरवाजे में देखती है तो वहाँ पर कुछ नहीं होता। अपना काम करने के बाद वो टॉयलेट से बाहर आती है तो देखती है कि वहाँ पर एक औरत खड़ी होती है अपना बच्चा लेकर। तो वो औरत उसे अपना बच्चा देती है और कहती है कि ज़रा देर के लिए संभालो। तो वो लड़की उस बच्चे को लेकर खड़ी रहती है टॉयलेट के बाहर। बहुत समय बाद वो औरत टॉयलेट से बाहर नहीं आती, तो वो बच्ची आवाज़ देने लगती है और तभी वो बच्चे का वज़न बढ़ जाता है। बच्चे का वज़न बढ़ता ही रहता है और उस लड़की को ऐसा लग रहा होता है कि उसने हाथों में पत्थर पकड़े हैं। गाइस, अगर आपको Gakkou No Kaidan SP के आगे के एपिसोड देखने हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो ताकि आपको अगले एपिसोड्स की नोटिफिकेशंस आ जाए। उस बच्चे का वज़न बढ़ता ही जाता है और तभी वो बच्ची उस बच्चे को ज़मीन पर रख देती है और वहाँ से भागती हुई चली जाती है। वो अपने दोस्तों को ये सब कुछ कहती है और उसके दोस्त कहते हैं कि वो भूत ज़रूर Ubume ही होगी। Ubume एक ऐसी भूत है जो अपना बच्चा किसी इंसान को थमा देती है और कहती है कि थोड़े समय के लिए इसे संभालो और वहाँ से गायब हो जाती है। और देखते ही देखते उस बच्चे का वज़न बढ़ जाता है और वो पत्थर में बदल जाता है और उन पत्थरों का वज़न बढ़ते ही रहता है जब तक इंसान वो उस पत्थरों के वज़न की वजह से कुचला ना जाए। उन सबको तभी पता चल जाता है कि टॉयलेट में सिर्फ हानाको ही नहीं है बल्कि और भी कई भूत है और सच में बहुत ज़्यादा भूत होते हैं, आपको आगे समझ आएगा। तो अब आ जाते हैं दूसरी स्टोरी पर। तो दूसरी स्टोरी में हमें ये दिखाया जाता है कि एक शरारती बच्चा जो बिल्कुल हाजिमे जैसा दिखता है, हाँ सच में हाजिमे जैसा ये दिखता है, वो एक clay statue की उंगली तोड़ता है। तो उसके दोस्त उस पर चिल्ला रहे होते हैं और उसके दोस्त उससे कहते हैं कि clay statue में भी जान होती है तो तुम उन्हें चोट मत पहुंचाओ। तो वो इस बात पर विश्वास नहीं करता। तो वो लड़का ग्रेड फोर ग्रुप फोर में होता है और जापान में ऐसा माना जाता है कि फोर अनलकी नंबर होता है क्योंकि फोर और डेथ इन दोनों को एक ही नाम से पुकारा जाता है। तो वो लड़का ग्रेड फोर ग्रुप फोर में होता है और वो टॉयलेट जाता है और चौथे टॉयलेट में जाकर चार बजकर चौवालीस मिनट पर वो चार बार फ्लश करता है। तो ये सब कुछ करने के बाद होता कुछ नहीं है। फिर जैसे ही वो अपने पलके झपकाता है वो देखता है कि वो किसी दूसरी दुनिया में आ गया है। वो अपने पीछे देखता है तो वही क्ले के स्टैचू जिसे उसने तोड़ा होता है वो चलने लगते हैं और उसका पीछा करने लगते हैं। तो वो वहाँ से भाग जाता है। भागते भागते वो देखता है कि वो एक भूलभुलैया में फंसा हुआ रहता है और कहीं भी नहीं जा सकता। तभी उसके सामने एक skeleton आता है साइंस रूम का, तो वो उस skeleton को धक्का मारकर वहाँ से भाग जाता है और तभी वो skeleton टूट जाता है। तभी वो टॉयलेट में जग जाता है और देखता है कि ये सिर्फ एक सपना था और अपने घड़ी की तरफ देखता है तो चार बजकर चौवालीस मिनट ही हुए रहते हैं। तो फिर वो टॉयलेट से बाहर आता है और देखता है कि सारे बच्चे एक झुंड में खड़े रहते हैं। तो वो पूछता है कि क्या हुआ, तो वो कहते हैं कि किसने तो साइंस रूम का skeleton तोड़ दिया। ऑल राइट, तो फर्स्ट एपिसोड में बस इतना ही था और फर्स्ट एपिसोड ख़त्म हो चुका है। अब बारी है EPISODE 2 की। EPISODE 2 की पहली कहानी है कि कुछ बच्चे एक मंदिर में कैंप के लिए आए होते हैं। उनमें से एक लड़के को टॉयलेट जाना होता है तो वो अपने बिस्तर से उठता है और मंदिर के बगल वाली एक टॉयलेट में जाता है। उसे कुछ आवाज़ आ रही होती है तो वो अपने टॉयलेट की खिड़की से देखता है तो उसे दिखता है कि एक बूढ़ी औरत सफ़ेद कपड़ों में एक कब्र खोद रही है। तभी वो बूढ़ी औरत उसकी तरफ मुड़कर देखती है और वो बच्चा डर जाता है। डर के मारे वो फिर से अपने बिस्तर की ओर दौड़ता है। उसके पीछे वो बूढ़ी औरत भी दौड़ती है। फिर वो जाता है और अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लेता है और सो जाता है और तभी वहाँ पर बूढ़ी औरत आ जाती है। वो बूढ़ी औरत उस कमरे में आती है और सबके पैर छूने लगती है, ये चेक करने के लिए कि किसके पैर गीले हैं, क्योंकि वो लड़का अभी अभी टॉयलेट से आया होता है।
यक। तो वो सबके पैर को छू कर देख रही होती है और तभी उसे वो लड़का मिल जाता है। तो वो उस लड़के का पैर पकड़कर खींचती है और तभी वो लड़का चिल्लाता है। उसके चिल्लाने की शोर से बाकी सारे बच्चे उठ जाते हैं। सब लोग रोशनी लगाकर देखते हैं तो वो कहता है कि एक बूढ़ी औरत थी। तो सब लोग कहते हैं कि तुमने बस एक सपना देखा होगा, लेकिन जब वो अपने पैर की तरफ देखता है वहाँ पर किसी के हाथ का निशान होता है, तो वो लड़का बहुत डर जाता है। पहली कहानी ख़त्म, अब दूसरी कहानी। दूसरी कहानी में दिखाया जाता है कि एक लड़की को अपने बालों का घमंड होता है, क्योंकि सबसे लंबे बाल उसी के होते हैं पूरे स्कूल में। तो वो अपने बालों का ख्याल रखती रहती है हमेशा और अपनी तारीफ करती रहती है। स्कूल छूटने के बाद वो अपने दोस्तों से कहती है कि उसे अपने बाल ठीक करने हैं और वो बाल ठीक करने टॉयलेट में जाती है। बाल ठीक करने के बाद वो लड़की टॉयलेट करने जाती है। तभी उस टॉयलेट में से आवाज़ आती रहती है। एक भूत कह रहा होता है कि मुझे टॉयलेट पेपर चाहिए। पहले तो वो लड़की बहुत डर जाती है और वो भागने की कोशिश करती है, लेकिन दरवाज़ा खुलता नहीं है। तो वो भूत फिर से कहता है कि मुझे टॉयलेट पेपर चाहिए। तो वो लड़की भूत की बात मानकर टॉयलेट पेपर का थोड़ा सा टुकड़ा उस टॉयलेट में फेंक देती है और तभी वो पेपर नीचे चला जाता है। फिर से वो भूत कहता है कि मुझे टॉयलेट पेपर चाहिए। तो वो लड़की फिर से पेपर का टुकड़ा उसे देती रहती है। फिर वो भूत फिर से लगातार ऐसा कहता रहता है और वो लड़की बार बार उसे टॉयलेट पेपर देती रहती है। फिर अंत में वो टॉयलेट पेपर ख़त्म हो जाता है। तो वो भूत कहता है कि मुझे टॉयलेट पेपर चाहिए, लेकिन वो लड़की कहती है कि अब ख़त्म हो गया। तो उस भूत को बहुत गुस्सा आता है और वो उस लड़की के बाल पकड़ लेता है। दी एंड। तो दोस्तों यही है कहानी इन दो एपिसोड की। मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए मैं मिलता हूँ Gakkou No Kaidan SP के नेक्स्ट एपिसोड की एक्सप्लेनेशन वीडियो के साथ। Good bye.